साहियो मादी अ … अरियोम् कि तुम कभी ने सुद्रों की चुओं अंदर जाके बोल आज घर में मिश्ठान न बनेगा कोई महमाना ने वाल है कि दादा दादा वैसे कितने लोगों का खाना बनवाना है अना पचास साथ लोगों का अरियो दादा पचास साथ आप लोगों को तो पता ही होगा वैसे कौन-कौन आ रहा है कुछ खास बात है क्या मोटे आप तो सिफ बढ़ियाचा खाना बनाए उसके बाद में मज़ा देखिए कैसी अब तुमारी दोस्त आपको क्या हुआ ये किसने मारा आपको कर्म का फल है और इससे कोई बरी नहीं हो सकता पत्थर मारोगे तो पत्थर खाना भी बढ़ेगा आप हमेशा मुस्कुराते रहते हैं आपको डर नहीं लगता डर तो उन्हें है जिन्होंने वो पत्थर मारा है और मैं तो प्यार सिखाने आया हूँ जहां प्यार होता है वहां डर कहां होता है जहां होता है दादा ने पचास लोगों का खाना वन्वाया और बुलाया सिर्फ अपा को आखिर क्या चाल चल रही है दादा किसी या तरूरी काम से बुलाया मुझे अरियो अब से मिलने जुनने के लिए समय कहा मिलता है अपाजी और आप तो जानते हैं पुरे श्रिडी का उत्तरताईत वह है हम पर आप भी बड़े वेस्त रहते हैं गाव में अन्दान का काम जो करते हों आप पती-पत्नी पर अन्दान तो पुन्य का काम होता है गाव की रक्षा करना गाव का कारेभार संभानना ये भी पुन्य का ही काम होता है अपाजी क्योंकि अंग्रे सरकार के हर प्रश्ण का उत्तर जो देना पड़ता है हमें लेकिन आप ये सब कहा समझेंगे आप जेसे लोगों से चार हाथ दूर ही रहती हैं अंग्रे सरकार अरे ओम वैसे मैं आपको बता दूँ आपाजी आपके इस अन्दान के बारे में बड़ी रुची और जानकारी रखता हूँ मैं मेरी श्रेडी में ऐसे पुन्य का काम करने वाले व्यक्ति का सम्मान होना चाहिए वैसे मैं बाईजात का को भी आमंतरित करना चाहता था इस त्रियों का बहुत सम्मान करता हूँ मैं ऐसे पुन्य का काम करने वाले इस त्रिका अगर मैं सम्मान कर पाता तो बड़ी प्रसन्यता होती मुझे लेकिन वो संभवना हुआ चलिए उनके भाग का सम्मान आपको दिये देता हूँ मैं लगता है कि अप्पा और इनके पत्नी ने जरूर कुछ कड़बड़ की है पर मुझे क्या? जो भी है आज मजा बहुत आने वाला है तो आरम करें अप्पाजी अब क्या आरम करने के लिए कह रहे है भोजन इसकी कोई आवशकता नहीं वैसे भी मैं घर पर बता के नहीं आया घर पर खाना बन चुका होगा और सब राह भी देख रहे होंगे लो मपाजी आप भोजन को ना कह रहे हैं अन्न को ना कह रहे हैं मैंने तो विशिष आपके लिए भोजन बनवाया है अन्न का अपमार मत केचिये थीक है मैं थोड़ा सा भोजन जरूर करूँगा अरे देख क्या रहे होंगे हाथ दोने के लिए पाने तो चाओ आये आपाजी आये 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 अरे ओम कि वह लेक था आज उपवास है मेरा आप अन्नक रहन कर हमें धन्य कीचिये अरे ये क्या कर रहे है अपाजी अरे अरे ये क्या कर रहे है अपाजी भूजन अदूरा छोड़ना तो और भी अपमान है अन्नका आप समा अपत कीजिए जितना है थाले में व्यादना व्यारत जाएगा नाली में ठीक है अन्नका अपमान नहीं होना चाहिए जितना पुरुसा केया है उसे खतम करता हूँ हाँ यह पल्लू कैसे भड़ा यह पल्लू कैसे भड़ा पांदिया किसी बिखारी के घाव पर कब समझोगी कब सीखोगी दुनियादारी समय बदल गया है बाईजा यह जो दुनिया है ना भलाई करने वाले लोगों को मूर्ख बना के लूटती है यह जो तुम कर रही हो ना एक ना एक दिन हमारे परिवार को इसकी भरपाई करनी पड़ेगी समझी मुझे तो लगा आपको और चाहिए पर आप तो परोज दिया है खालेजी देखे में इतना इतना नहीं खापाऊंगा मगर अभी तो अपने दादा से कहा ना कि थाली में जितना होगा खालूंगा है ना अब आज हट्टे कट्टे है बजा लेगे हाँ पचा ही लेंगे आज तो अप्पा केले ही फज़ गये आप हमेशे ऐसे ही अकेले रहते हैं कि लोग क्यों ना हो हम अकेले ही होते हैं लेकिन जब हम दूसरों के बारे में सोचते हैं दूसरों के लिए सोचते हैं तो भले ही हमारे साथ कोई भी न हो हम फिर भी अकेले नहीं होते हैं और इसी लिए मैं कभी भी अकेला नहीं होता कर दो दो अरियो मैंने आपको उठने के लिए नहीं कहा है अपाजी समझ नहीं पा रहा हो कि आप चाहते क्या है लो अरियो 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 लुव झाल झाल आपकी पतनी और आप अन्नदान को महापुन्य समझते हैं इतना महत्व देते हैं अन्नदान को कि मेरे आदेशों की आउमाना करने से भी आप लोग नहीं चूपते हो अफमानने? कैसी अफमानने? बाइजाग का उन्होंने उस बेरागी को भोजन कराया जब हमने हमें सरकार का आदेश याद दिलाया तुन्होंने हमें ही डाट दिया अर्यो यदि आपने ये सारा भोचन समाप नहीं किया तो आप साही को शिर्डी से बाहर निकालेंगे अपने साही के लिए आप इतना तो करेंगे अगर नहीं करेंगे तो अब तो अप्पा जी को कोई चमतकार ही बचा सकता है एक बात पूछू हाँ पूछो सब केते हैं कि आप चमतकार करते हैं समय ही कुछ ऐसा आ गया है कि लोग एक दूसरे की मदद करना ही नहीं चाहते हैं और ऐसे में अगर कोई किसी की मदद कर दे तो लोगों को चमतकार ही लगता है आप मेरी किसे भी बात का सीधा सीधा उतर क्यों नहीं देते मदद ता आप करते ही है मोनी को आपने ठीक कर दिया वो भी तो एक चमतकार था लोगों को लगता है आपके पास कोई शक्ती है है क्या? जब किसी दूसरी की तकलीफ से हमें तकलीफ होने लगे और किसी भी कीमत पर उसकी मदद करने की इच्छा पैदा हो तब हमारे अंदर ऐसी शक्तियां जाग जाती है जो हमने कभी सोची भी नहीं होती खास तोर पर जब किसी निर्दोश और साफ दिलवाले इंसान के साथ अन्याय हो रहा हो तो उसकी मदद के लिए तो भगवान भी आ जाते है अब मैं यह समझा आपकी चान में मैं चानता हूं यह अन्ग्रेज उने जो आपको अधिकार दिये है उसके मुदाबिब आप साई को बिना किसी के सहमत ही के यहां से निकाल सकते हैं और भी आप ऐसा करनी पा रहे हैं इसके पीछे जरूर कोई ना कोई रहस्या है और जहां तक रहा मेरा सवान तो मैं आपको ऐसा कोई बहाना नहीं दूंगा जिससे के मेरे साई मुश्किल में पढ़ जहेंगा इसलिए आज मैं भोचन करूंगा और करता ही रहूंगा आपढ़े रही अपने जित पर और मैं अपने विश्वास पर कायम रहूंगा जैसा मुझे मेरे साई पर है ऐसा क्या है साई में जो आप अपने प्राणों की भी चिंता नहीं कर रहे हैं आपढ़े रंगा तो उस पर अगरे बाबाता आपढ़े रहा है आपढ़े बादा में अपने रहा है आपढ़े रहा है आपढ़े प्राणों की भी चिंता रहा है लोड़ो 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 क्या हुआ? खाना कम पड़ेगा क्या? खाना तो पचास लोगों का बना है, लेकिन खानेवाला सिफ एक वैक्ति है, वो भी कितना खाएंगे? यहां तो इतना सारा खाना है, सारा खाना व्यार्थ चाहेगा, गुवर अन्न का अपमान, यह समझ में क्यों नहीं आ रहा है, इसका पाप उन्हें ही लगेगा? मुझे बहुत डर लग रहा है, बहुत बड़ा अनर्थ होने वाला है, तो भाईजा को भ्याना होगा, नर्मदा? जाओ जाकर भाईजा को बला कर लाओ, जाओ चली हाँ वैनी, दो आर चावल और दाल्दो, चल्थी तो पाईजा को अनर्मदा बाईजाकर! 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 क्या हो आनर्मदा? क्या बात है? आपस चल्दी चलिए वो अप्पा अप्पा को खुल करनी सरकार में हुण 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 हुख ये हेच्च की मेरी अचानक कैसे रुख गई? को ये कहां से आगई अब? अहो भाग हमारे आप तो स्वेम पधारे देखिए ना एक फिकारी की साहयता करने के करण आपके नात आपके स्वामी कितने बड़े संकट में है कि क्या कर रहे हैं आप चली उठिए आपके उठने से खाने का कोई अपमार नहीं होगा खाने को अपने अहंकार की पूर्ती का शस्त्र बना कर इस्तबाल कर रहे हैं ये जले भी खाओगी झाल क्या बिगाडा है हमने या साई ने आपका मैंने कुछ नहीं किया है मैंने विकलब दिया था आपके पती को या तो खाओ या तो उस भीकारी को निकालो लेकिन दिखिए ना आपके पती को भोजन भी प्रिये है और वो भीकारी कि उसमें मैं क्या कर सकता हूं आप तो बड़ी समझदार हो आप जाके कहो ना उस भीकारी से कि यहां से चला जाए जाए वरना कई ऐसा ना हो जाए कि आप माजी खाते-खाते हरी ओम हो जाए ताइपू ताइपू